हेलो स्टूडेंट, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास ग्यारह के रसायन विज्ञान अभ्यास सात में आज हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक साम्य अवस्था के प्रकार। रासायनिक साम्य अवस्था कितने प्रकार के होते हैं आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बन जाएगा। तो पिछले भाग में हम लोग पढ़े थे वेग स्थिरांक तथा साम्य स्थिरांक में क्या अंतर होता है। यदि अंतर वाला भाग आप वीडियो नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के उस भाग का वीडियो आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर हेडिंग नोट कर लीजिए, रासायनिक साम्य के प्रकार। क्या लिखेंगे, रासायनिक रासायनिक साम्य के प्रकार। तो रासायनिक साम्य कितने प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पर पहले हेडिंग को नोट कर लेंगे, रासायनिक साम्य के प्रकार। तो यहाँ रासायनिक साम्य जो होते हैं वह निम्न प्रकार के होते हैं। यहाँ लिख लेंगे रासायनिक साम्य निम्न प्रकार के होते हैं, निम्न प्रकार के होते हैं। अब पहला का नाम यहाँ नोट कर लेंगे और दूसरा का नाम नोट करेंगे। तो पहला जो है यहाँ पर पहला लिख लेंगे, पहला का नाम है समांगी, समांगी साम्यावस्था, साम्यावस्था। क्या नाम है, समांगी साम्य अवस्था। अब समांगी साम्य अवस्था क्या है, बहुत आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देंगे, परिभाषा आपको क्या होगा याद हो जाएगा। तो लिखेंगे वह साम्य अवस्था जिसमें, ध्यान देंगे, जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद जो होते हैं वह समान अवस्था में होते हैं, उसे समांगी साम्य अवस्था कहते हैं। तो यहाँ इसकी परिभाषा लिख लेंगे, वह साम्य अवस्था, वह साम्य अवस्था, साम्य अवस्था जिसमें, जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद, क्या लिखेंगे, अभिकारक तथा उत्पाद उत्पाद समान अवस्था में, समान अवस्था में, समान अवस्था में होते हैं, समान अवस्था में क्या होते हैं? होते हैं, उसे क्या कहते हैं? समांगी साम्य अवस्था कहते हैं। समांगी साम्य अवस्था कहा जाता है, साम्यावस्था कहते हैं, कहते हैं। परिभाषा कितना आसान है, इसे आप दो बार पढ़ेंगे तो परिभाषा क्या होगा, याद हो जाएगा। कितना आसान, कैसे बोलेंगे? वह साम्यावस्था जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद किस अवस्था में हो, समान अवस्था में होते हैं, उसे समांगी साम्य अवस्था कहते हैं। अब जैसे यहाँ पर हम लोग समझ लेंगे, जैसे मान लीजिए हम लोग नाइट्रोजन है, क्या है? नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन क्या होता है? तो नाइट्रोजन जो है गैस होता है। क्या होता है? गैस होता है। और यहाँ पर अगर हाइड्रोजन ले लें, हाइड्रोजन, तो यह भी क्या होता है? गैस होता है। तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को जब मिला करके जब यहाँ गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? अमोनिया गैस बनेगा। क्या बनेगा? अमोनिया गैस बनेगा। और अमोनिया गैस का सूत्र क्या होता है? एन एच थ्री होता है। अब ये बताइए एन एच थ्री कौन सा है, क्या है? तो एन एच थ्री भी क्या है? गैस है। तो यहाँ पर क्या दिखाई दिया? गैस, गैस, गैस। कितना आसान है, मतलब इसमें यह अभिकारक और उत्पाद को देखिए तो क्या दिखाई दे रहा है, दोनों जो है एक ही अवस्था में है, मतलब ये गैस अवस्था में है तो यह भी क्या है, गैस अवस्था में है। तो इसी को तो समांगी साम्यावस्था कहते हैं। तो समझ लिए होंगे समांगी साम्यावस्था का मतलब क्या है, अगर इधर गैस है और इधर भी गैस है तो समान अवस्था बोला जाता है। अगर यहाँ पर इधर गैस है और इधर जो है क्या है, सॉलिड है, तो क्या माना जाएगा, विषमांगी माना जाता है। तो यहाँ पर क्या है, दोनों जो है एक समान रूप से है। एक एग्जाम्पल और समझ लेते हैं। तो इस एग्जाम्पल को आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अब ये दूसरा एग्जाम्पल अगर लेते हैं, जैसे यहाँ पर दूसरा example two S O two, मतलब ये क्या नाम है, सल्फर डाइऑक्साइड इसको बोला जाता है। और ये बताइए सल्फर डाइऑक्साइड किस अवस्था में होता है, तो गैस अवस्था में होता है। और यहाँ पर जो है ऑक्सीजन जो है ओ टू जो है यह किस अवस्था में रहता है, तो ऑक्सीजन भी किस अवस्था में, गैस अवस्था में रहता है। जब इसको गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ बनेगा सल्फर ट्राई ऑक्साइड। क्या बनेगा? Sulphur trioxide. और सल्फर ट्राई ऑक्साइड भी क्या है? तो सल्फर ट्राई ऑक्साइड भी क्या है? गैस अवस्था है। तो यहाँ पे क्या? गैस गैस गैस, तो इसको क्या माना जाएगा? समांगी साम्य अवस्था कहा जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि यह उदाहरण से आपको परिभाषा अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे विषमांगी साम्य अवस्था क्या है। तो अब यहाँ पर हेडिंग नोट कर लेंगे, विषमांगी, विषमांगी जो है साम्य अवस्था, साम्य अवस्था। तो समांगी तो समझ में आ गया होगा, तो विषमांगी भी जो है आप सभी विद्यार्थी समझ लेंगे, बस थोड़ा सा ध्यान देंगे, परिभाषा को क्या होगा, याद हो जाएगा। तो विषमांगी साम्य अवस्था क्या है? तो कहेंगे वह साम्य अवस्था जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद विभिन्न अवस्थाओं में पाए जाते हैं, उसी को तो विषमांगी साम्य अवस्था कहते हैं। तो कैसे लिख लेंगे इसकी परिभाषा? वह साम्य अवस्था, वह साम्या, साम्य अवस्था, अवस्था जिसमें, जिसमें अभिकारक, जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद, अभिकारक तथा उत्पाद विभिन्न अवस्थाओं में पाए जाते हैं, विभिन्न अवस्थाओं में पाए जाते हैं, विभिन्न अवस्थाओं में होते हैं, विभिन्न अवस्थाओं में होते हैं, उसे क्या कहते हैं? उसे विषमांगी साम्य अवस्था कहते हैं, विषमांगी साम्य अवस्था कहते हैं, साम्य अवस्था कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है, बस दो बार पढ़िए, परिभाषा आपको क्या होगा, याद हो जाएगा। तो क्या कहेंगे, वह साम्य अवस्था जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद जो है विभिन्न अवस्थाओं में होते हैं, मतलब अलग अलग अवस्था में होते हैं, उसी को क्या कहा जाता है, विषमांगी साम्य अवस्था कहते हैं। अब यहाँ उदाहरण से समझ लेंगे, जैसे यहाँ पर two N A H C O three, अब यह किस अवस्था में रहता है? तो यह तो सॉलिड अवस्था में रहता है। जब इसको गर्म करते हैं तो यहाँ पर क्या बनेगा? यहाँ पे जो बनेगा यह N A two C O three. तो यह जो सूत्र है खाने का सोडा है, और खाने का सोडा जो होता है यह सॉलिड में होता है, और N A two C O three जो है यह धावन सोडा है, और धावन सोडा भी किसमें रहता है? सॉलिड में रहता है। और यहाँ जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगा, सी ओ टू जो रहेगा वह किस अवस्था में रहेगा? गैस अवस्था में रहेगा। प्लस जो इसमें जो है जल प्राप्त होगा वह भी जो है वाष्प प्राप्त होगा, वाष्प मतलब गैस के अवस्था में प्राप्त होगा। तो यहाँ पे क्या दिखाई दिया, यह सॉलिड है मतलब यह ठोस अवस्था में है, यह ठोस अवस्था में, लेकिन यहाँ पे क्या आ गया, गैस आ गया। तो यहाँ पर देखेंगे तो अभिकारक और उत्पाद में क्या दिखाई दिया, यहाँ विभिन्न अवस्था दिखाई दे रहा, मतलब अलग अलग अवस्था जब दिखाई देता है उसी को क्या कहा गया है, विषमांगिक साम्य अवस्था कहा जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि विषमांगी साम्य अवस्था जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। समांगी का मतलब अगर इधर सॉलिड है तो यहाँ भी सॉलिड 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 चाहिए, मतलब सॉलिड मतलब ठोस ठोस ठोस, मतलब इधर ठोस तो इधर भी पूरा ठोस चाहिए, तो इसको क्या कहते हैं, समांगी। अब यहाँ पे जो है ठोस है तो यहाँ ठोस तो है, लेकिन यह क्या आ गया, गैस अवस्था में आ गया, तो इसलिए जो इसको क्या कहा जाएगा, विषमांगिक साम्य अवस्था कहा जाता है। अब एक एग्जाम्पल एक और समझ लेंगे, और एग्जाम्पल यहाँ क्या होगा, कैल्शियम कार्बोनेट, नाम सुने होंगे, कैल्शियम कार्बोनेट इसको कहा जाता है। यह किस अवस्था में रहता है, तो सॉलिड अवस्था में रहता है। जब इसको गर्म करेंगे, मतलब कैल्शियम कार्बोनेट को जब गर्म किया जाता है तो क्या बनता है, कैल्शियम ऑक्साइड बनता है। और यह किस अवस्था में रहता है, तो कैल्शियम ऑक्साइड जो है सॉलिड अवस्था में रहता है। यस का मतलब सॉलिड अवस्था कहा जाएगा, और इसके साथ जो है गैस बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड, और ये कार्बन डाइऑक्साइड किस अवस्था में रहेगा, तो गैस अवस्था में है। तो यहाँ पे क्या दिखाई दिया, मतलब यहाँ पे यह दिखाई दिया जो कैल्शियम कार्बोनेट है वह सॉलिड अवस्था में है, लेकिन गर्म करने पर जो है यह कैल्शियम ऑक्साइड और जो है कार्बन डाइऑक्साइड दोनों क्या है, अलग अलग अवस्था में प्राप्त होता है। तो इसी को क्या कहा गया है, विषमांगिक साम्य अवस्था कहा जाता है। तो दो उदाहरण से आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि समांगी साम्यावस्था और विषमांगी साम्यावस्था किसे कहते हैं। अब हम अगला हम लोग पढ़ेंगे साम्य की गतिक प्रकृति क्या होती है, मतलब साम्य अवस्था की जो है प्रकृति क्या होती है। तो यहाँ हेडिंग लिख लेंगे साम्य, साम्य की गतिक प्रकृति क्या है। गतिक मतलब जो गति करने का प्रकृति है, गतिक प्रकृति क्या है। तो अभी यहाँ पे गतिक प्रकृति के बारे में भी समझ लेते हैं। साम्य अवस्था जो रासायनिक साम्य है उसकी गतिक प्रकृति क्या होती है। तो यहाँ पे याद रखेंगे, जब साम्य अवस्था स्थापित हो जाती है, क्या अवस्था, जो साम्य अवस्था क्या होती हैं, स्थापित हो जाती हैं, तो अभिक्रिया रुकती नहीं है। याद रखिएगा, जब साम्य अवस्था स्थापित हो जाती है तो अभिक्रिया रुकती नहीं है, अपितु जो अग्र तथा पक्ष अभिक्रियाएं समान वेग से दोनों ओर होती हैं। मतलब अग्र और पक्ष दोनों ओर से जो है अभिक्रियाएं जो होंगे क्या होंगे, समान वेग, वेग माने गति जो है, गति से वह क्या है, दोनों ओर से होती हैं। तो यहाँ पर जो है इसकी परिभाषा यहाँ पर भी लिख लिया जाएगा कि प्रकृति इसकी क्या है। तो लिखेंगे जब, जब साम्य अवस्था, जब साम्य अवस्था स्थापित हो जाती हैं, साम्य अवस्था क्या होती है, स्थापित हो जाती हैं, जाती हैं, तो अभिक्रिया रुकती नहीं है। तो अभिक्रिया, अभिक्रिया रुकती नहीं है, रुकती नहीं है, रुकती नहीं है। अपितु अग्र तथा, अग्र तथा पक्ष, पक्ष अभिक्रियाएं, अभिक्रियाएं समान वेग से, समान वेग से दोनों ओर, समान वेग से दोनों ओर होती रहती हैं। मतलब जो इनका वेग है अग्र और पक्ष, अग्र अभिक्रिया और पक्ष अभिक्रिया तो समझ रहे होंगे, इसको अग्र बोला जाता है और इसको क्या कहा जाता है, पक्ष अभिक्रिया। तो यह जो दोनों जो वेग होंगे क्या होंगे, समान वेग से जो है दोनों ओर होती हैं। मतलब जो अभिक्रिया का वेग होगा वो अग्र और पक्ष दोनों दिशा में क्या होंगे, समान वेग से होते हैं। कब यह होते हैं, जब यह साम्य अवस्था स्थापित हो जाता है तो अभिक्रिया क्या होती है, रुकती नहीं है। तो उम्मीद करते हैं कि साम्य के गतिक प्रकृति भी जो आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि ये लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।